आज हम देखेंगे BlueStar 300L Convertible और Combo Defreezer के बारे में details इस वीडियो में हम देखेंगे Multi या फिर Combo Defreezer क्या होता है Convertible Defreezer क्या होता है As a customer आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए आपके Requirement के इनानुसाब Product के कुछ Features या फिर Comparison और या आपको सबसे अच्छे दाम में कहां मिल सकता है यह है BlueStar का Combi Defreezer यह 300 और 500 L Capacity में आता है आप जो देख रहे हैं यह 300 L Capacity का Combi Freezer है इसका Dimension है 1336 x 665 x 865 mm है Inches में बोलेंगे तो 52.5 x 26 x 34 inches इसका Weight 52 kg है इसमें भी R290 Refrigerant यूज होता है जोकी Eco Friendly है और बाकी सब BlueStar के models में भी यूज होता है जिसे कि मैंने कहा इसमें दो models आता है 300 और 500 यह 300 है और आगे हम 500 का देखेंगे अब देखते हैं इसका Control Time इसमें आपको दो Indicators दिख रहे हैं एक Switch और एक Thermostat Thermostat आपका Cooling Adjustment के लिए होता है Power Indicator आपका Light चालूए या बंद वो इंडिगेट करता है Run Indicator जो होता है यह Compressor चालूए या बंद है यह दिखने के रहता है और यह जो यलो कदर का Switch है यह आपका Freezer-Freezer या फिर Freezer Refrigerator Mode काम करता है यह Mode क्या होता है यह हम आगे देखेंगे यह Machine भी वाइट कल्द में आता है इसके उपर एक Plastic Thill में रता है जो कि आपको बाद में निकल सकते है जैसे कि Multi या फिर Combo Freezer जिसको बोलते है इसमें दोनों आपको Freezer और Cooler दोनों एक साथ ही मिलते है एकी Freezer में यह जो Section है यह Freezer Section है जिसका Capacity Around 185L या फिर Internal capacity 175L बोल सकते हैं यह वाला Cooler Section या फिर Chiller Section है जिसका Capacity 150 या फिर 137L भी है इसका Mettle जो है Stucco Aluminium होता है इसके बीच में Partition होता है Ice Melt करने के बाद या फिर कुछ Maintenance के बाद अगर पानी निकालना हो तो यह train plugs दिये होते है cleaning के बाद आपको ये निकाल के इसके नीचे tray रखके आपको उसमें पानी ही निकाल जाए है बाकी defresor की तरह ही इसको भी roller type 4 wheels होते है red marking के नीचे ही आपको दोनों sections में सामान रखना है इस machine के साथ आपको एक basket एक user manual दो keys, एक scrapper और दो plug holes मिलते है इसका model है CHFK 300 BGS इस machine में आपको दोनों तरह के मतलब inbuilt handles तो कि इस तरह होते है और दूसरे projected handles तो कि ये है ये दोनों आते है अब हम देखेंगे प्लूसर का 300 liters convertible defreezer ये आपको single door, double door BP inside और stucco aluminum inside दोनों में मिल सकता है इसका length है 1140 depth है 670 और height है 835 inches में 44.8 by 26.3 by 33 inches convertible का मतलब ये पूरा का पूरा machine आपका plus में या फिर minus में दोनों में काम कर सकता है इसके अंदर आपको कोई compartment नहीं मिलता इसके लिए आपको either इसमें frozen या फिर chilled items ही रखने है एक साथ आप chilled items और frozen items नहीं रख सकते जैसे कि multi में भी इसमें भी दो indicators होते है red indicator power kit ही होता है और green indicator आपका जब जब compressor बन चालू होगा वो on off होता जाएगा इसके अंदर आपको PP या फिर embossed PP या फिर टको ये options मिल सकते है इसका model है CHFDD300 DGPW, DSW इसके अंदर भी आपको मिलती है एक basket, एक user manual keys, scrapper और drain plug अब हम देखेंगे comparison convertible defreezer का 1 plus 3 यानि 4 years और combo defreezer का 1 plus 2 यानि 3 years का warranty आता है doors के बारे में obviously multi defreezer door doors में आता है और convertible defreezer जो है वो single door और double door option में आता है liter capacity के बारे में multi defreezer का capacity freezer का है 175 और chiller का 137 liters इसका gross capacity 150 और 185 respectively और convertible का 300 liters dimensions के बारे में दोनों का height और depth दोनों approach same है लेकिन width जो है वो एक 6 से 7 इंच बड़ा है multi defreezer का multi का range जो है temperature का वो plus का 2 से 8 degree होता है और minus का minus 18 से minus 20 exportable freezer का range plus 2 से लेके minus 20 तक होता है internal body के बात करें तो multi defreezer आपको सिर्फ स्टको aluminium में ही मिलता है और जो convertible है वो आपको PP और स्टको दोनों options में मिलता है अब हम देखेंगे actual working यह है multi defreezer 500 liters capacity में इससे पहले हमने देखा 300 liters में यह है उसका freezer section जो की पूरी तरफ से बर्प हो चुका है आप देख सकते हैं और यह है cooler section empty में cooler side को भी थोड़ा सा ice formation होना normal है इसका जो liter capacity है वो freezer का around 297 liters है और chiller का around 155 liters है अब हम देखेंगे इसका actual controller की freezer freezer और refrigerator freezer mode क्या होता है freezer freezer mode में आप जब डालते हो तो आपको total compartments यह दोनों compartments आपको freezer हो जाते हैं और जब आप यह mode freezer refrigerator पे होता है तब इन में से ही एक mode आप एक compartment आपका freezer का होता है और दूसरा होता है chiller का यानि minus और plus अभी currently हमने यह freezer refrigerator पे रखा है 500 liters में आपको body handles नहीं मिलते हैं इसमें projected handles ही आते हैं अब आपको कौनसा defreezer लेना चाहिए यह अपने application के उपर depend करता है इसके आलावे यह आपके पास कितना space available है इसके उपर भी depend करता है अगर आपके पास currently plus और minus मतलब chilled और frozen दोनों items एक साथ है तो आपको multi defreezer लेना चाहिए अगर आपका सिर्फ frozen food का ही business है तो आपके लिए convertible freezer लेना ही फायदे मन्द होगा जहां आपके पास space का issue है और आपको दोनों products एक साथ ही रखने है तब आपके पास multi defreezer से अच्छा choice नहीं है इसके आलावा काफी सारे selection criteria है जो कि आप purchasing के time पे हमारे executive को पूछ के decide कर सकते हैं यह सब प्रोडक्स देखने के लिए compare करने के लिए आप विजिट का सकते हमारे exclusive showrooms संगम एजन्सीज एट सिहंगाड रोड ओवड रोड विंपड़ेगुराव नगर रोड और सिटी ब्रांच पुने और बल्क enquरी पॉन्टक अंडर साइन on other commercial items we will upload new videos shortly thank you for watching